Hello and welcome to Pharm Easy learning made easy. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zifi 50 milligram dry powder syrup के बारे में। तो Zifi 50 dry powder syrup ये एक एंटीबायोटिक होता है। इसमें जो मुख्य एंटीबायोटिक है वो सिफेक्सिम होता है और इसकी जो कंपोजिशन है वो है 50 एम जी पर 5 एम एल, यानी इसकी हर 5 एम एल में 50 मिलीग्राम सिफेक्सिम प्रेजेंट होता है। ये बच्चों को दिया जाता है। इसके अलावा ये एक सिफेलोस्पोरिन ग्रुप का एंटीबायोटिक होता है और इसकी जो पैकिंग है वो कुछ इस तरीके से दिखती है। टोटल 30 एम एल की पैकिंग है और ये बच्चों को दिए जाने वाला एफ डी सी कंपनी का एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, बेहद पॉपुलर है। इसके अलावा इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके यूजेस के बारे में, इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और इसकी जो कंप्लीट डोजिंग है और Side Effects के बारे में। तो कंप्लीट वीडियो ज़रूर देखें। और इसकी जो पैकिंग होती है उसमें इसके साथ में ये वाटर फॉर इंजेक्शन यानी डिस्टिल वाटर की जो कंटेनर है ये भी आता है। ये ड्राई पाउडर होता है, इसमें इसको मिक्स करके इसको कंप्लीट किया जाता है, बनाया जाता है। अब बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में। तो इसके जो यूजेस हैं, तो जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं जैसे कि फेफड़े में ईयर ओटाइटिस मीडिया, तो जो ओटाइटिस मीडिया होता है हमारे जो इनर ईयर होता है, मिडिल ईयर जो होता है, मिडिल ईयर में अगर इन्फ्लेमेशन हो जाए या सूजन हो जाए बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से। इसके अलावा थ्रोट यानी गले में सूजन हो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से। इसके अलावा यूरिनरी ट्रैक्ट में हमारी किडनीज, ब्लैडर, यूरेटर्स और यूरेथ्रा, इनमें अगर कोई इन्फेक्शन है बैक्टीरिया का तो इस कंडीशन में हम दे सकते हैं। इसके अलावा इसको जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेज जो होती हैं बैक्टीरिया से होने वाली, उस कंडीशंस में भी इसको प्रेस्क्राइब किया जाता है। इसके अलावा ये निमोनिया की कंडीशन में इसको दे सकते हैं। और ब्रोंकाइटिस, तो ब्रोंकाइटिस का मतलब होता है इन्फ्लेमेशन ऑफ ब्रोंकाई। तो हमारे जो ट्रैकिया होता है, विंड पाइप होता है, वो दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, राइट ब्रोंकस और लेफ्ट ब्रोंकस में। तो उनमें अगर कभी इन्फ्लेमेशन होता है, सूजन होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से, तो उस कंडीशन में इसको देते हैं। टॉन्सिलाइटिस, जो टॉन्सिल्स होते हैं उनमें इन्फ्लेमेशन होना, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाना, या फिर स्किन इन्फेक्शंस हो जाना, या टाइफाइड फीवर हो जाना। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस में हमारे जो नोज़ है, नाक है, जो हमारे साइनसेज हैं उनमें इन्फ्लेमेशन होना, उसको साइनोसाइटिस बोलते हैं। फेरिंग्स में इन्फेक्शन इन्फ्लेमेशन होना उसको फेरिंजाइटिस, लैरिंग्स में इन्फ्लेमेशन होना लैरिंजाइटिस, और ट्रैकिया में ये जब इन्फेक्शन होते हैं, इन सभी इन सभी कंडीशंस में ये प्रेस्क्राइब किया जाता है। अब बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। तो जिफी जो होता है उसमें सिफेक्सिम मेन एंटीबायोटिक होता है और ये बैक्टीरिया जो होता है उसकी सेल वॉल की सिंथेसिस को इनहिबिट कर देता है, उसको सिंथेसाइज नहीं होने देता प्रॉपरली, और इस वजह से लास्ट में बैक्टीरिया जो होता है वो किल हो जाता है, उसकी डेथ हो जाती है और ये अपना इस तरीके से बैक्टीरिसाइडल एक्शन एग्जर्ट करता है।
पीडियाट्रिक डोज के बारे में हम बात करेंगे बॉडी वेट के हिसाब से। तो जो रिकमेंडेड डोजेज़ हैं वो छः महीने से बारह साल के बच्चे के लिए आठ मिलीग्राम पर किलोग्राम बॉडी वेट के हिसाब से हमको दवा देनी होती है। मान लें अगर बच्चे का वज़न पाँच किलोग्राम है तो एट इंटू फाइव यानी फोर्टी मिलीग्राम उसको हमें टोटल ड्रग देनी है। और यहीं अगर बच्चे का वज़न दस किलोग्राम है तो एट इंटू टेन यानी एट्टी मिलीग्राम हमको टोटल ड्रग उसको देनी है। और उसको दो बार में, दो इंटरवल में दिन में हम उसको डिवाइड करके देंगे। और ये जो डोज होती है अब इस तरीके से फोर एम जी पर के जी हो जाती है। अब जो बारह जो बारह साल से बड़े हैं और जिनका वज़न पचास किलो से ज़्यादा है या फिर वो एडल्ट हैं तो उसको four hundred M G daily उसको हमें ये देना होता है और या फिर उसको two hundred M G twelve hourly यानी चौबीस घंटे में दो दो सौ एम जी इस तरीके से दे सकते हैं। तो अब ये जो डोजिंग है, ये अलग अलग बीमारियों के लिए अलग अलग हो सकती है। तो अपने जो डॉक्टर हैं, उनकी सलाह अवश्य लें। अलग करेंगे जिफ़ी फिफ्टी के डोजिंग चार्ट के बारे में। तो जो जिफ़ी फिफ्टी होता है, जैसा कि मैंने बताया, इसकी जो डो, डोज होती है, वो होती है एट मिलीग्राम पर किलोग्राम। तो इसका मतलब ये हुआ, मान लें अगर बच्चे का वज़न six point two five kilogram है तो उसमें एट का मल्टीप्लाई करके जो टोटल डोज बैठेगी वो बैठेगी फिफ्टी मिलीग्राम, जो कि हमको मैक्सिमम डोज देनी है एक दिन में। तो पचास मिलीग्राम अब जो डोज आती है वो आती है पाँच एम एल सिरप में, क्योंकि कंपोजिशन में हमने देखा था कि इसकी हर पाँच एम एल में पचास मिलीग्राम सिफेक्सिम प्रेजेंट होता है। तो ये जो मैक्सिमम डोज है एक दिन की, तो एक दिन में इसको इकट्ठा एक बार में ना देके हम इसको दो डोजेज में देते हैं इक्वल, पहली डोज और दूसरी डोज, बारह बारह घंटे के अंतर पर इसको दे सकते हैं। तो ये जो फिफ्टी एम जी जो था ये पाँच एम एल में था, तो दो इक्वल डोज में डिवाइड करने पर इसको टू पॉइंट फाइव एम एल पहली डोज और टू पॉइंट फाइव एम एल की दूसरी डोज ये ऐसे दिया जा सकता है। अगर बच्चे का वजन अगर ट्वेल्व पॉइंट फाइव जीरो यानी साढ़े बारह किलो है तो इसको एट का मल्टीप्लाई करके जो डोज बनेगी वो बनेगी hundred M G. Hundred M G आएगी टेन एम एल सिरप में, ड्राई पाउडर सिरप जो है टेन एम एल में आएगी। और इसके अलावा इसको जब डिवाइड करेंगे दो इक्वल डोज में तो फाइव एम एल और दूसरी डोज भी फाइव एम एल की बनेगी। यहीं अगर बच्चे का वजन Kilogram है तो इसको एट का मल्टीप्लाई करके जो टोटल डोज बैठेगी उसकी चौबरी जो दिन भर की वो बैठेगी वन फिफ्टी मिलीग्राम, तो वन फिफ्टी मिलीग्राम आएगी फिफ्टीन एम एल में।
Eighteen point seven five.
अब इसको दो इक्वल डोजेज में डिवाइड करने पर इसको सेवन पॉइंट फाइव एम एल की दो डोजेज बनेंगे। वहीं अब ट्वेंटी फाइव किलोग्राम का अगर बच्चा है तो उसको दो सौ एम जी सिरप हमको देना होगा एट एम जी पर के जी के हिसाब से, तो दो सौ एम जी आएगा बीस एम एल में और इसको हम डिवाइड करेंगे दो इक्वल डोजेज में तो टेन टेन एम एल की दो डोजेज ट्वेल्व आवर्स के गैप में हम दे सकते हैं। डोज कैलकुलेशन सीखेंगे zifi syrup का, zifi फिफ्टी का। तो वही मान लें अगर बच्चे का वजन अगर पाँच किलोग्राम है और उसकी उम्र पाँच से छः महीने के आसपास है तो हमको उसको zifi फिफ्टी की कितनी डोज देनी है। तो वज़न के हिसाब से जो डोज है वो है एट एम जी पर के जी।
इसलिए अगर बच्चे का वजन पाँच किलोग्राम है तो five into eight milligram per K G पर डोज, यानी फोर्टी एम जी डोज हमको पाँच किलोग्राम वाले बच्चे को देनी है। तो पाँच किलोग्राम के बच्चे को हमको चालीस मिलीग्राम डोज देनी है। तो अब हमको ये देखना है कि जो चालीस मिलीग्राम डोज है वो कितने एम एल सिरप में आएगी। अब क्योंकि हमें पता है कि जो zifi 50 Syrup है उसकी पचास एम जी जो सिफेक्सिम होता है वो हर पाँच एम एल में प्रेजेंट होता है, तो एक एम जी सिफेक्सिम आएगा फाइव डिवाइडेड बाई फिफ्टी, इसीलिए फोर्टी मिलीग्राम सिफेक्सिम आएगा five into forty divided by fifty, तो यानी कि चार एम एल सिरप में। तो इसको भी हमको दो इक्वल डोजेज में डिवाइड करना है, तो दो एम एल एक बार में और बाकी की दो एम एल दूसरे बारह घंटे के अंतर पे हम दे सकते हैं ऐसा बच्चा जिसका वजन पाँच किलोग्राम है। इसके अलावा अगर मान लें अगर बच्चे का वजन दस किलोग्राम है तो उसको हमको total eighty M G cefixime देना है, तो एट्टी एम जी जो सिफेक्सिम होगा वो आएगा five into forty divided by fifty. अब बात करेंगे कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस के बारे में जो zifi को लेने से पहले फॉलो करना चाहिए, सिफेक्सिम को लेने से पहले। वो खाने के साथ में या खाने के बिना भी लिया जा सकता है। और इसको हमको zifi के साथ में एंटासिड्स नहीं लेना चाहिए। एंटासिड्स जो होते हैं उसके एब्जॉर्प्शन को अफेक्ट करते हैं। इसके अलावा हमको ध्यान रखना है कि हमको जितना अमाउंट में उसमें वाटर मिलाना है उतने अमाउंट में ही वाटर उसको मिलाएं। इंस्ट्रक्शंस में अब हम बात करेंगे, अगर हमने पाउडर को रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया है, मतलब उसमें जो वाटर था साथ में उसको मिक्स कर दिया है और उसको हमने रूम टेम्परेचर पर अगर रखा हुआ है तो उसको हम मैक्सिमम फोर्टीन डेज़ तक यूज़ कर सकते हैं। फोर्टीन डेज़ से ज़्यादा होने पर इसको आइडियली हमको यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर बच्चे को डायरिया होता है या एलर्जिक रिएक्शन होती है उसको लेने के बाद में, तो तुरंत अपने डॉक्टर को कंसल्ट करें। इसके अलावा हमको इसकी कोई भी डोज स्किप नहीं करनी चाहिए, छोड़नी नहीं चाहिए और इसका कंप्लीट जो ट्रीटमेंट था वो हमको लेना चाहिए, क्योंकि एक एंटीबायोटिक है और इसको समय से पहले जो इसकी जो प्रेस्क्राइब डोजेज़ हैं उसको कंप्लीट किए बिना छोड़ने पर जो इसका इन्फेक्शन होता है वो फिर से हो सकता है फिर से उसका ठीक होना मुश्किल होगा। तो इसके बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो जो इसके मोर कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो लगभग होते हैं वह डायरिया होता है, दस्त हो जाना, नोजिया, नोजिया मिचली होना, उल्टी जैसा लगता है उल्टी आएगी। अब जो लेस कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो स्टमक पेन, पेट में दर्द और जो स्टूल्स हैं उसमें ब्लड आना, खून आना या फिर म्यूकस आना, चिपचिपा म्यूकस। इसके अलावा इंडाइजेशन हो जाना और एक्सेसिव एयर, पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनना और सांस लेने में तकलीफ़ होना। इसके अलावा जो रेयर साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो सीरियस एलर्जिक रिएक्शंस जो कभी कभार किसी में ही देखने को मिलते हैं, ना के बराबर ये होते हैं।
तो काफ़ी ज़्यादा सीरियस एलर्जिक रिएक्शंस। इसके अलावा चेहरे पर स्वेलिंग, सूज जाना, गला पे सूजन, जो जीभ है उस पर सूजन, लिप्स पर सूजन और जो हमारी आइज़ हैं ये इनमें इन्फ्लेमेशन हो जाना। करेंगे स्पेशल वार्निंग्स और प्रिकॉशंस की। तो अगर पेशेंट को लिवर या किडनी से रिलेटेड कोई समस्या है तो तुरंत डॉक्टर को संपर्क करें, उसके सुपरविज़न में ये दवा लें। अब बात करेंगे कॉन्ट्राइंडिकेशंस। कॉन्ट्राइंडिकेशंस मतलब किन बच्चों को ये नहीं देना चाहिए। तो ऐसे बच्चे जिनको सिफेलोस्पोरिन ग्रुप्स के एंटीबायोटिक से एलर्जी है उसको ये नहीं देना चाहिए। अब बात करेंगे zifi 50 के कुछ सब्सटीट्यूट्स के बारे में। अगर बाज़ार में ये zifi 50 ना मिले उस कंडीशन में कौन सी और दूसरी मेडिसिन्स परचेज़ की जा सकती हैं जो दूसरे नामों से बाज़ार में आती हैं, लेकिन उनमें होता वही cefixime 50 M G पर फाइव एम एल है। तो Taxim O four dry syrup आता है, अल्केम लेबोरेटरीज बनाता है। इसके अलावा मिलीमिक्सिम, इसको 50 डी एस ये ड्राई सिरप होता है, इसको ग्लेनमार्क लेबोरेटरी बनाता है। इसके अलावा Extacef dry syrup, इसको Blue Cross laboratories. C Tax O dry syrup, इसको जुवेंटस हेल्थ केयर। इसके अलावा Ziprax 50 M G dry syrup, इसको सिप्ला। और Omnicef O 50 M G oral suspension, इसको एरिस्टो। और Pancef O 50 dry syrup, ये पाइनएप्पल फ्लेवर में आता है, इसको एग्लोमेड बनाता है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कुछ नया सीखने को मिला तो चैनल को सब्सक्राइब करें।
For more videos like this.